हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट मिठाई, जो टेस्टी होने के साथ साथ हेल्दी भी है। तो चलिए बनाते हैं फटाफट। यहाँ मैंने सबसे पहले एक जार लिया है। अब मैंने एक कटोरी चीनी इसमें डाली है। इसमें दो हरी इलायची डालेंगे फ्लेवर के लिए। अब इसका फाइन पाउडर बना लेंगे। अब उसी जार में हम यहाँ दो कटोरी मखाने डालेंगे इसमें। और एक छोटा कटोरी काजू डालेंगे हम इसमें। अब इन सभी चीज़ों को ग्राइंड कर लेंगे हम, एकदम फाइन पाउडर बना लेंगे। ये देखिए कितना बढ़िया ये पिस चुका है। अब एक बर्तन लेंगे हम उसमें और उसमें हम तीन बड़े चम्मच यहाँ घर की फ्रेश मलाई डालेंगे, जो घर में हमारे दूध के ऊपर निकलती है ना, वही मलाई है ये। अब इसमें हमने जो चीनी पीस कर रखा था वो डालेंगे। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स करेंगे। अब इसमें हमने जो मखाने और काजू को पीस कर रखा था उसे हम मिक्स करेंगे इसमें। अब इसे हाथों से मसलते हुए हम इसका एक डो की तरह तैयार कर लेंगे। अगर आप में इस, आपको इसमें अगर मलाई थोड़ी कम लग रही होगा तो आप बीच बीच में थोड़ा सा मलाई डाल सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से हम इसको मसल के इसका एक हमें डो की तरह बना लेना है। ये देखिए मैंने इसे पूरी अच्छी तरह से मैश कर लिया और ये बिल्कुल डो के फॉर्म में बन गया है। अब मैंने यहाँ एक कंटेनर लिया है, उसे मैंने बटर पेपर लगाकर घी से ग्रीस कर लिया। अब सारे मिक्सचर को हम इसमें डाल देंगे। ये देखिए मैंने सारा इसमें डाल दिया है और अच्छे से सेट कर लिया। अब इसे हम 10 से 15 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे। ये देखिए मैंने 10 से 15 मिनट हो गए हैं और मैंने इसे फ्रिज से निकाल लिया है। अब इसे हम डीमोल्ड कर लेते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया ये बनकर तैयार हुआ है, बहुत अच्छे से सेट हो गई है एकदम। अब इसके हम ऊपर हम थोड़े से चांदी का वर्क लगाएंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप जिस तरह डेकोरेट करना चाहते हैं उस तरह कर सकते हैं। अब इसके साइड साइड में हम पिस्ता से इसे सजाएंगे। आप अपने पसंद से इसे डेकोरेट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पिस्ता लगाया है।
देखिए, अब मैं इसे कट करके दिखाती हूँ कितनी बढ़िया ये बर्फ़ी बनकर तैयार हुई है और खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगती है, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। आप इसे ज़रूर बनाएं और अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब कीजिएगा। ये देखिए कितनी बढ़िया ये बहुत ही स्वादिष्ट बर्फ़ी बनती है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको कैसी लगी मेरी ये रेसिपी। देखिए, मैंने इसके बीच में बादाम से भी थोड़ा डेकोरेट किया है। बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही बढ़िया बर्फ़ी बनकर तैयार है। आप इसे ज़रूर बनाइएगा।